सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। तो आज हम आपको बताने वाले हैं 9 अगस्त nagpunchmi के दिन मनोकामना पूर्ति उपाय, और यदि आपको आपकी मनोकामना शीघ्र अति शीघ्र पूर्ण करनी है उसके लिए क्या करना होगा। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर कर दीजिए। तो सबसे पहला उपाय जो गुरुजी ने अपनी पिछली कथाओं में बताया था, जिससे सुनकर ही मैं आपको इस उपाय को बता रहा हूँ, ये उपाय बताया था एक पीपल के पत्ते वाला उपाय। यदि आपके साथ में ऐसा होता है कि आपको रात्रि में सर्प दिखते हैं सपने में, या आपको सांप से भी डर लगता है, तो आप शिव जी की जो पांच बेटियां हैं, ये पांचों बेटियां सर्प कन्या हैं, इनके नाम से एक पीपल का पत्ता लीजिए। अब इस पीपल के पत्ते पर चंदन से इन पांचों का नाम लेकर सर्प बना दीजिए। और जब आप पांच सर्प बनाएंगे यानी सांप बनाएंगे पीपल के पत्ते पर, तो आपको उन पांचों का यानी कि भगवान शंकर की पांच बेटियों का नाम लेना है। सबसे पहले जया, फिर विषहरा, फिर श्यामली वाली, फिर दौतली और फिर देव अंत में। इस प्रकार से आपको पांचों का नाम लेकर भगवान शंकर का भी नाम लेकर पीपल के पत्ते पर पांच चंदन से सर्प बनाने हैं। यदि आपको रात्रि में सर्प दिखाई देते हैं सपने में, तो पांच पीपल, पांच सर्प चंदन से बना दीजिए एक पीपल के पत्ते पर, और इस पीपल के पत्ते को किसी नदी में विसर्जित कर दीजिए। यदि नदी आपसे दूर है तो किसी पात्र में जल भरकर उसमें इस पीपल के पत्ते को विसर्जित कर दीजिए और उस पात्र के जल को किसी भी वृक्ष के नीचे डालकर आ जाइए। इसके बाद में आपको कभी भी सर्प सपने में परेशान नहीं करेंगे। दूसरा उपाय, दूसरा जो उपाय है वो है nagpunchmi के दिन, ठीक nagpunchmi यानी 9 august के दिन आपको क्या करना है, एक शमी पत्र लेना है। आपकी समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए शमी पत्र लीजिए और इस शमी पत्र को भगवान शंकर के शिवलिंग पे आस्तिक मुनि, कौन सा मुनि, आस्तिक मुनि का नाम लेकर समर्पित कर दीजिए। जो मनोकामना, जो कामना आपके मन में है, उस मन, उस कामना को बोलते हुए एक शमी पत्र भगवान शंकर के शिवलिंग पे समर्पित कर दीजिए। आस्तिक मुनि का नाम लेते हुए आपकी वो समस्त कामना मात्र और मात्र 24 घंटे 24 आवर्स में पूर्ण हो जाएगी। अगला उपाय, अगला जो उपाय है वो है भगवान शंकर की पांच बेटियों का नाम लेकर जो शिवलिंग होता है nagpunchmi के दिन, जो आप दो कलश जल समर्पित कर रहे हो अभी सावन में, तो जब आप जल समर्पित करो दो कलश जल भगवान शंकर के शिवलिंग पर, तो आपको भगवान शंकर की पांचों बेटियों का नाम लेना है जल समर्पित करते हुए, जिसमें पहले नंबर पर है जया, दूसरे नंबर पर विषहरा, तीसरे नंबर पर श्यामली वाली, चौथे नंबर पर दौतली और पांचवें नंबर पर देव।
इस प्रकार से भगवान शंकर की पांच बेटियों का नाम लेकर आप जो दो कलश जल समर्पित कर रहे हो वो समर्पित कीजिए। साथ में आपकी मनोकामना भी बोलिए। आपकी मनोकामना बोलकर वो जल समर्पित कीजिए। और यदि आपको रोग है तो जो जल शिवलिंग से नीचे गिरे उस जल का आचमन यानी कि उस जल को पी लीजिए। भगवान शंकर आपसे अति प्रसन्न होंगे। और यदि मनोकामना बोलिए तो उस मनोकामना को पूर्ण करेंगे। और यदि आपका रोग है शरीर में कोई, तो उस जल को जैसे ही आप भगवान शंकर की पांच बेटियों के नाम से पियोगे, आपका रोग धीरे धीरे समाप्ति की ओर आ जाएगा। अगला उपाय, अगला जो उपाय है वो है बेलपत्री के वृक्ष के नीचे करने वाला उपाय, या फिर आपके घर में कोई गमला हो उसी के अंदर आप इस उपाय को कर सकते हो। क्या करना है आपको, या तो वृक्ष के नीचे या गमले में, जैसे मैं अभी पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके प्रतिदिन पूजा कर रहा हूँ और आपको वीडियो भी दिखा रहा हूँ। यदि आपने वो वीडियो ना देखा हो तो आप हमारे चैनल पर जाइए, वहाँ पर आपको वीडियो दिख जाएंगे। अभी तक हम सत्रह दिन की पूजा कर चुके हैं लगातार, एक पार्थिव शिवलिंग और पांच कंकर वाली। इसी प्रकार से यदि आप लगातार इसी प्रकार से हम इस पूजा को लगातार करते रहेंगे। तो जो मैं उपाय बता रहा था, या तो बेलपत्र के वृक्ष के नीचे या फिर आपके ही घर में गमले में आपको मिट्टी उठाकर, जैसे मैं शिवलिंग बनाता हूँ मिट्टी उठाकर, उसी प्रकार आपको शिवलिंग बनाना है। शिवलिंग बनाने के बाद में चंदन लगाइए, सारी वस्तुएं समर्पित कीजिए शिव जी को, और फिर पांच बेलपत्र लीजिए। पांच बेलपत्र लेकर भगवान शंकर के नाम से आपकी जो मनोकामना है, फिर वो संतान, धन, धन, वैभव, ऐश्वर्य, जो भी मनोकामना है आपकी, उस मनोकामना को बोलते हुए एक एक बेलपत्र भगवान शंकर की पांचों बेटियों का नाम लेते हुए, जया, विशरा, श्यामली वाली, दोतली और देव, इन पांचों का नाम लेते हुए आपको समर्पित करने हैं पांच बेलपत्र। इसके बाद में आपको दो कलश जल, कितने कलश? दो कलश जल भगवान शंकर का जो शिवलिंग आपने बनाया है, जिस पर पांच बेलपत्र समर्पित करे हैं, उस पर समर्पित कीजिए। बिल्कुल धीरे धीरे आपके मन की कामना करते हुए। और जब आप ये दो कलश जल समर्पित कर रहे हो तो आपको भगवान शंकर के पांचों बेटियों का नाम लेना है। साथ में यदि आपकी कामना संतान की है तो तुम्बरुकेश्वर और कृष्णेश्वर महादेव का नाम लेना ना भूलें। और यदि कामना है आपकी धन प्राप्ति की तो कुबेर भंडारी और कुबेरेश्वर महादेव का नाम अवश्य ही लीजिए। इसके बाद में आपको जब आप दो कलश से जल समर्पित कर दे, समर्पित करने के बाद में एक दीप गोल बाती का प्रज्वलित कीजिए शिव जी के सम्मुख में। दीप प्रज्वलित करने के बाद में वो जो पांच बेलपत्र आपने समर्पित करे थे, उन पांचों बेलपत्रों को उठाकर अपने पास में रख लीजिए। ढाई महीने तीन महीने तक उन बेलपत्रों को अपने पास रखिए। आपकी मनोकामना जैसे ही पूर्ण हो ढाई तीन महीने में, फिर उन बेलपत्रों को विसर्जित कर दीजिए। विसर्जन कहाँ करना है? किसी वृक्ष के नीचे या किसी नदी में या किसी पात्र में जल भरकर उसमें।
और जब वो दीप ठंडा हो जाए तो शिवलिंग पे जल डालकर उसका विसर्जन उसी दिन कर दीजिए। इस प्रकार से आप भगवान शंकर की पांच बेटियों का नाम लेकर, आस्तिक मुनि का नाम लेकर nagpunchmi के दिन कीजिए उपाय। वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर भी कर दीजिए। अब हम आपको बताने वाले इस वीडियो का अंतिम उपाय, और जो अंतिम उपाय है वो है पांच बेलपत्र वाला चमत्कारी उपाय। इसमें आपको क्या करना होगा, पांच बेलपत्र लेने हैं और पांचों बेलपत्र की बीच वाली पत्ती पर और दोनों पत्तियों पर लाल चंदन लगा लेना है। जैसे जैसे आप एक एक बेलपत्र पर लाल चंदन लगाते जाओगे, प्रत्येक बेलपत्र का नाम पढ़ता जाना चाहिए। पहला बेलपत्र जया के नाम से, दूसरा बेलपत्र विशरा के नाम से, तीसरा बेलपत्र शामली वाली के नाम से, चौथा बेलपत्र दौतली के नाम से और पांचवा बेलपत्र देव के नाम से। इस प्रकार से आपको पांचों बेलपत्र पर लाल चंदन लगाना है और एक एक बेलपत्र का नाम देना है। फिर भगवान शंकर के मंदिर में जाकर nagpunchmi के दिन प्रदोष काल में वो पांचों बेलपत्र जो शिवलिंग में माता अशोक सुंदरी का स्थान है, आपकी मनोकामना बोलते हुए एक एक करके समर्पित करते जाइए, जिनकी डंडी भगवान शंकर की जलाधारी है, जिस तरफ उस तरफ हो। यदि आपने ये पांच बेलपत्र समर्पित कर दिए लाल चंदन लगाकर भगवान शंकर की पांच बेटियों के नाम से nagpunchmi के दिन, तो ऐसी कोई मनोकामना नहीं जो स्वयं शिवजी ना पूर्ण करे। क्योंकि जब आप भगवान शंकर की पांच बेटियों के नाम से बेलपत्र पर लाल चंदन लगाकर समर्पित करते हैं तो स्वयं शिव जी की बेटियां, जो पांच बेटियां हैं वो, और जो छठवें नंबर पर बेटी है माता अशोक सुंदरी, वो भी आपकी मनोकामना शिव जी तक पहुंचाती है और शिव जी उसे शीघ्र अतिशीघ्र पूर्ण करते हैं। तो कीजिए इस उपाय को। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महा।